प्रुधानमंत्री नरेंद्र मोदी शाम 6 बजे देश को संबोधरत करने वाले हो ठीक एक घंटा 36 मिनट बाद इंडिया टीवी पर देश के नाम प्रुधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन आप देख सकते हैं बठाल अब रुख करते हैं बिहार का बिहार के दबंगा का रुख करते हैं जाले विधानसभा सीट से देखते हैं पवं नारा की ग्राउंड रिपोर्ट नमस्कार बिहार चुनाव की ग्राउंड रिपोर्ट में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ पवन नारा और आज हम पहुंचे हैं जाले विधानसबा सीट ये विधानसबा सीट जिन्ना के नाम से सुर्खियों में वजह है कॉंग्रिस ने यहां से अलिगड मुश्लिम युनिवस्टी के पूर्व छात्रध्यक्स मकसور ऐहमद उस्मानी को मैदान में उतारा है वही छातर अध्यक्स जो जिन्ना की तस्वीर के विवाद के बाद अलीगड मुस्लिम युनिवस्टी में संगर्ष करते दिखाई दिये थे और इसी बात पर बीजेपी आरोप लगा रही है कि जिन्ना को चाहने वालों को कॉंग्रिस ने टिकेट दिया है और इसी तरीके से बिहार के चुनाव में जिन्ना की एंट्री हो गई है आज हम ग्राउंड पर पहुंचे हैं वोटरों से बात करने के लिए उनका मन टटोलने के लिए कि जमीन पर आखिर मुद्दे क्या है क्या सिर्फ जिन्ना एक मुद्दा है या फिर जमीनी हकीकत कुछ और है क्या ब्रैंड मोदी और ब्रैंड नितीश कुमार को महा गटबंधन का ब्रैंड युवा चुनोती दे पाएगा इन सब सवालों को टटोलेंगे आईए हमारे साथ 2020 के विधानसवा चुनाओ में सबसे युवा उमिद्वार डॉक्टर मस्कूर उस्मानी हमारे साथ है डॉक्टर साब राजनिती में कैसे आ गए और इतने युवा की सबसे युवा का तमगा आपके बास है देखिए मेरी पैदाईश दरभंगा में हुई मेरी पढ़ाई दरभंगा में हुई केंदीरे विद्धियाला यहां हमाई डाय एरफॉर्स स्टेशन भे हमाले स्कूल वहां से मनी पढ़ाई हुई फिर उसके बाद मैं अलिगड़ गया वहां से मैंने मेडिकल की सिक्षा गरहन की उसी दौरान मैंने वहां चातरसंग भी चुनाओ लड़ा और चातरसंग का चु वंचिस समाच के लिए लड़ाई लड़ता रहा गड़ीबों के लिए लड़ाई लड़ता रहा किसानों के लिए लड़ता रहा सरक पे हम लोगों ने अंदोलन किया लाठिया खाई डंडे खाए और मुझे लगता है कि मेरे इस संगर्ष को देखते हुए माह गडबंदन क तमाम खटक दलों ने और खासत वर से हमारी पार्टी कांग्रेस पार्टी ने मेरे इस संघर्ष को जो है एक नाम दिया और उन्होंने मुझे यहाँ पर चुनाओ लड़ने का देश दिया चुकि हमारा छेतर हमारा घर है तो हम से कहा गया कि आप अपने घर से चुनाओ लड़ीए संघर्ष की बात कर रहे हो इसी संघर्ष पर विपक्षी सवाल उठा रहे हैं कि ये वही संघर्ष था जो जुन्हा की तस्वीर के लिए अलिगर्ड मुस्लिम इनिवस्टी में किया गया इस पर क्या कहे हैं राजनीती में आ गया कोई भी यूनिवर्सिटी कोई भी इंस्ट्यूशन जो सरकारी होता है वो किसी का परस्नल प्रोपर्टी नहीं है जुसमें आप उपर नीचे कुछ कर सकते हैं हमने सरकार को पदलिखने काम किया सरकार का जवाब नहीं आए सरकार से सवाल पूछिए कि आपने जवाब क्यों नहीं दिया आपने क्यों नहीं उसको उतारा ये आप उनसे पूछिए हमसे मत पूछिए हमने अपना काम किया है बीजेपी के पास विपक्षी पार्टियों के पास कोई मुद्दा नहीं है और जब कोई मुद्दा नहीं होता है तो बिनमुद्दे की बात करते हैं मुद्दा हमारे पास है हम सिख्षा पे बात करेंगे हमारे जाले विधानसभाद छेतर में 35 फीसद ऐसे लोग है जो आज बीए अपना स्थ्राक्षर करना नहीं जानते सिगनेटर नहीं जानते हैं वो अंगुठा लगाते हैं अगर मुझे यहां के लोगों ने प्यार दिया अपना आशिरवाद दिया अपनी मुथबत दी तो मैं यहां के लोगों से वादा करता हूं कि सौ फीसद तो नहीं क्योंकि सौफीत कुछ नहीं होता नबे फिसद से उपर लिटरेसी रेट जाले विधान सबा की होगी और आने वाले पांस साल में कोई अंगुठा लगाने वाला नहीं होगा आपर शिक्षय की बात है पूरे बिहार में नितीश कुमार पंदरा साल से हैं उनकी क्या कमिया रहे गई जो आप अपने वोटर के सामने बता रहे हैं देखें कमिया उन्हों ने कहा कि हमने विकास की धारा बहाई है नितिस जी का यह कहना है अब मैं यह कहता हूं कि आपने विकास की धारा नहीं आपने विकास का नाली भी नहीं बहाया है लेकिन अगर महागडबंदन की सरकार आती है और जाले की जंता हमें अशिरवात देती ह तो हम यहाँ पर विकास की धारा नहीं भाएंगे, हम यहाँ विकास की गंगा भाएंगे, स्वास्थ सुविदाओं को, स्वास्थ सुविदाओं में जो कमियां है आप मेरे साथ चली अगर आपको पूरा दिन है, तो आपको हम गमाते हैं पूरा, एप Champions में लेके चलता हूं, पी एच सीज में लेके चलता हूँ खंडर इमारते दिखेंगी खंडर इमारते ऐसा लगता है कि 1990 में जब कांग्रेस की सरकार थी ठीक है या उसके बाद जब गडबंदन की सरकार थी उसमें जो बिल्लिंग बनी है पलास्तर होने से रह गया सरकार बदल गई होगे पलास्तर नहीं बाओगा तो आज तक पेंट छोड़े पलास्तर तक नहीं हो पाया उसमें और डॉक्टर नहीं होते भाई दवाईया नहीं होती मेरी माँ की तबियत जब खराब होती है यहाँ पर तो मुझे ले के शहर जाना पड़ता है मेरी बहन को जब परसा पी रहा होती है तो मुझे शहर आओ बेटा स्कूल चलो चुकि अगर तुम सिक्षा गरहन करोगे तभी तुम तरक्की की और बढ़ोगे कोरोना काल में परचार कितना मुश्किल कितना आसान चुकि आप अलीगर पढ़के आए कि जिस दौर में जीना मुश्किल हो उस दौर में जीना लाजिम है तो अभी तो हम करोना महामारी से लड रहे है लेकिन ये जो करोना है ये वक्ती करोना है बिहार को कोरोना 15 साल पहले हुआ था 15 साल से कोरोना है असली उस कोरोना को भगाना है नितिश कुमार की सरकार को असली कोरोना बता रहे हैं कि उन्हें भगाना इनका मकसद है फिलहाल कह रहे हैं कि डॉक्टरी की पढ़ाई और शिक्षा यानि स्वास्थे और शिक्षा पर काम करेंगे वोट मांगने के लिए निकल रहे हैं नामांकन पत्र फाइनल नहीं हुआ है इसलिए चुनाव प्रचार नहीं कर सकते सड़क के नारे जो मिल रहा है उसको नमस्कार कर आगे बढ़ रहे हैं चाए की दुकान है यहां कॉंग्रेस या कहें कि मा गटबंदन के उमिद्वार अभी आके गए उमिद्वार आपके सामने थे क्या सवाल किया सवाल यही सब किये कि हम नजूबक है अभी सबसे इसमें यूवा है और अभी एक बार लाकर देखिए यही सब बताए हाँ आपके मन में क्या सवाल थे मन में सवाल था कि एक बार देखे इनको भी लाकर नजूबक है नजो के नैना चीज में नया उमंग होना चाहिए यहां का ब्रैंड अगर बात की जाए tuaह नितिश कुमार 15 सालसे शाषन कर रहे है नितिश कुमार के काम को आप कैसे आ करे हो नितिश कुमार जी भी ठीक है । गलत ने है ठीक है ठीक है लेकिन यह दारू बंद करके गलत किया अच्छा दारू बंद करके गलत किया क्या मिल रही है क्या महिंगी मिल रही है अरे मिल रहा है वो भी पीलेक से मिल रहा है अच्छा बढ़ गया है अब हम नहीं हम नहीं पीते हैं दूसरा पीता है तिसरा पीता है चोथा पीता ह लेकिन दारु तो दली गली में मिल रहा है वोट देंगे अच्छा देखते हैं तो जहां दिये हैं वहीं देंगे नितिश को अच्छा देखते हैं कोई काज ने भेल जाए हावा पाड़ी जुमला बाजी बयान बाजी गड़ी गड़ाई लिखाए बच्छा सबके तो हर बच्छा कोटाम परिचा गड़ी बच्छा अंगल बड़ी परिच से दिमाग नेची भरम परावे के काच करें तो कूट किस करवट बैठ रहा है तो लालू जी तो अभी भी रिम्स में है तो लालू के नाम पर पढ़ रहा है कि तेजस्वी के नाम पर पढ़ रहा है वो बदल जाता है वो दूसरी बात है लेकिन सब जाए तरके लालू के ही पक्त में है लालू का ही चेहरा याद है वोट लालू के साथ ही है तो लालू क का चेहरा आज बी है भले ही वो रिम्ज के हो बले ही त्यजिस्वी मैदान में खड़े हो लेकिन लालू को याद किस परनना चाह gonna बनना चाहिए निटिस कुमारी का है कहां में आप को कॉन से काम में पास लग रहे हैं आपको में दिखाड़ा कि मतलब प्रहाय काइघ शहीं सभा रहा है रट के काम भी हुआ है सलेंडर मिला है बिजली मिला है सब का हम कि अच्छी बात है क्या नम हो आपका हमारा नाम हे सुकह इस बर्हाए क्या पिक्या स्थित्टी है विहार चुनामँ एक बोर्ट किसकी तरफ नेतिस के साथ है तो प्रैंड नेतिस जो जेडियू है वो मजबूत है हम प्रैंड जेजेट यू ऑड़ा है इसलिए मंदिरों में जुट रही भक्तों की भीड को आधियात में गुरू श्री श्री रविशंकर ने क्या मेसेज दिया देखिए प्रेके बाद